हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब एकदम स्वस्थ और मस्त होंगे। और अभी हो रहा है शाम, इसलिए मैं आपको गुड इवनिंग बोल रही हूँ क्योंकि मैं शाम को बनाने जा रही हूँ छोले और समोसे। तो मैंने सोचा चलो मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ और रिकॉर्डिंग भी करती हूँ और आपसे हाई हेलो भी कर लेती हूँ, क्योंकि पिछली क्लिप पे मैं आ नहीं पाई थी, सिर्फ आपने मेरी वॉइस ओवर देखी थी। और तो मैंने, मेरा मन था, मतलब कुछ नहीं, मेरा मन था आप लोगों से मिलने के लिए। आपका तो पता नहीं कि आप लोग कौन सी दुनिया में रहते हो, बट मेरा मन था आप सबसे मिलने के लिए, तो मैंने कैमरा उठाया। तो चलिए आज मैं एक और चीज़ दिखाती हूँ आपको, थोड़ा अलग। अलग चीज़ ये है कि आज मैं बाहर आंगन में बना रही हूँ खाना। मतलब किचन में मतलब गर्मी सी हो रही थी, बाहर मौसम बहुत ठंडा है, बहुत अच्छी हवा चली। मैंने और क्लिप बनाई थी, बाहर का मौसम सब कुछ आपको दिखाया था, मैंने क्या क्या तैयारी करी है सब दिखाई, पर गलती से वो क्लिप मुझसे मिस्टेक से डिलीट हो गई है। तो जो बची है वो मैं शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ आप एडजस्ट कर लीजिएगा। तो गैस चूल्हा मैंने बाहर आंगन में निकाला है, मैं बाहर आंगन में बना रही हूँ। इसमें रखा है मैंने छोले, नीचे छोले रखे, ऊपर आलू रखा है। एक पंथ दो काज, यानी एक ही टाइम में दो काम कर रही हूँ। छोले भी उबाल रही हूँ और आलू भी उबाल रही हूँ और गैस भी बचा रही हूँ, है ना। टाइम और गैस दोनों चीज़ बच रही है और दोनों चीज़ें उबल भी रही है। और इधर मैं लगा लेती हूँ समोसे के लिए मैदा। ये हाफ के जी यानी आधा किलो पाँच सौ ग्राम मैदा है, जो भी कहते हैं आपके यहाँ। उसमें मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ा रिफाइंड ऑयल डाल के खूब अच्छे से मोयम कर लिया है। मोयम अच्छा करिएगा, अच्छा मोयम करने पे खस्ते खस्ता, मतलब जो खस्ता वाला बनता है ना समोसा, बहुत टेस्टी लगता है। तो बस इसको अच्छा सा टाइट टाइट डो लगा लेते हैं, नॉर्मल पानी से ही गुथा है क्योंकि गर्मियों का टाइम है, पानी गर्म रहता है। अगर सर्दी का टाइम हो तो थोड़ा गुनगुना पानी लें तो बेटर रहता है। तो मैंने फटाफट आटा गूँथ लिया। अब इसको मैं एक बर्तन में रख देती हूँ, थोड़ी देर ये सेट हो जाएगा और वैसे कोई ज़रूरत नहीं थी। और ये देखिए हमारे आलू और छोले दोनों एक साथ उबल गए हैं और इसको मैं निकाल लेती हूँ। आलू इसमें से निकाल लेती हूँ। आलू अलग रखेंगे, छोले अलग रखेंगे, क्योंकि छोले बन अलग बनाएंगे और आलूओं से हम समोसा बनाएंगे। और बहुत अच्छे से एक साथ कुक हो गया। पहले नीचे मैंने छोले रखे थे, ऊपर से आलू रखा था, ताकि मतलब ऐसा ना हो कि आलू गल जाए और छोले ना हो, तो ऐसा ध्यान रख के किया था मैंने। ऐसा आप भी कर सकते हैं, छोले नीचे रख के आलू उबाल सकते हैं। और लगभग एक के जी आलू उबाल लिया है मैंने, ढेर सारे समोसे बनाए हैं और बहुत टेस्टी समोसे बन के आए हैं। अब तक हम समोसे खा चुके हैं, तो मैं आपको बता रही हूँ कि बहुत टेस्टी बने। तो चलिए अब मैं छोले चमक लेती हूँ, क्योंकि अभी मतलब अ, समोसे की तैयारी नहीं हुई है पूरी, तो पहले छोले चमक देती हूँ। एक साइड से मतलब काम फ्री होता रहे तो ठीक रहेगा, इस तरह का काम करो तो टाइम लग जाता है। पहले मैंने ले लिया टोपिया, टोपिया में डाला सरसों का तेल और थोड़ा सा जीरा और तेज़ पत्ता। उसके बाद डाला मैंने मसाला। मसाला मैंने डाला है लहसुन, प्याज, मिर्च, अदरक, टमाटर, ये सब मैंने एक साथ मिक्सी में पीस के ले लिया है। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं, थोड़ा दरदरा सा पीस के ले लिया है। आप मतलब कुंडी में कूट के भी ले सकते हैं, पर मैंने मिक्सर में ही चला लिया था क्योंकि गर्मी का टाइम है, मैंने सोचा कौन एक घंटा टाइम लगाएगा। वैसे गर्मी का टाइम है लेकिन हमारे यहाँ बारिश हो रही है, बहुत अच्छा मौसम है। हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, गरम मसाला, ये फ्रेश मसाले, साबुत मसाले मैंने कूट के भी डाले हैं। जब ये मसाले कूट के डालती हूँ ना तो सब्जी में एक अलग कलर, अलग टेस्ट आता है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। पैकेट के मसाले अपनी जगह है, पर जो मसाले मैं, ये मसाले मैं मम्मी के घर से लाई थी, मम्मी ने मुझे दिया था, बहुत टेस्टी बनते हैं। ये मैंने कूट के डाले हैं, बहुत अच्छा है। कुल कुकर आपको काला दिख रहा होगा क्योंकि गैस ख़त्म होने वाला है, इसलिए बर्तनों को काला कर रहा है वो, लेकिन कब ख़त्म होगा पता नहीं, लेकिन हाँ होने वाला है क्योंकि बर्तन सब काले हो रहे हैं। तो हमारा छोला मतलब छमक के रेडी हो गया। तो छोले को मैं एक साइड रख देती हूँ और दूसरी तरफ मैं कर लेती हूँ आलूओं की तैयारी, यानी समोसे की तैयारी। तो समोसे की तैयारी करने के लिए कढ़ाई में मैंने डाला तेल, ओ तेरी का तेल ख़त्म, चलिए तेल भर लेते हैं। तेल भर लिया मैंने बोतल में और ये पंचफोरन लिया है, अजवाइन, कलौंजी, धनिया, जीरा। और ये छोले मतलब स्टील के बर्तन की वजह से चिपक रहा था तो मैंने कुकर में वापस पलट के एक सीटी लगाने जितना इसको रख दिया था इसमें। तो इधर छोले भी पक रहे हैं और इधर इसका तड़का रेडी हो गया था। तब मैंने इसमें डाल दिया लहसुन, हरी मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। हमारे यहाँ मिर्च बहुत कम तीखी आती है, इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा मिर्च डालती हूँ क्योंकि लाल मिर्च हम लोग खाते नहीं, तो इसलिए मैं थोड़ा सा मिर्च की क्वांटिटी ज़्यादा रखती हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। और इसके बाद जब ये मसाले मतलब मसाले भुन गए और मिर्च और लहसुन भी कलर चेंज कर गया, तब मैंने इसमें आलू डाला। आलू को खूब अच्छे से भूनिएगा क्योंकि समोसे में असली टेस्ट जो आता है वो आलूओं से ही आता है। यहाँ मैं मिस्टेक कर गई, मैं मूंगफली के दाने लाई थी तल के डालने के लिए इसके अंदर, लेकिन वो मैं भूल गई, तो अब कच्चे मूंगफली के दाने मैं नहीं डालूंगी, तो मैंने छोड़ दिया, जाने दो। अगर हो तो मूंगफली के दाने, हरी मटर, किशमिश, काजू, इस नारियल के गोले जो चिटकी आती है वो भी डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। इसमें मैंने हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, गरम मसाला ये थोड़ा थोड़ा डाल दिया है मसाला भी इसमें, और ताकि ये बहुत अच्छा बन जाए। हरा धनिया भी नहीं था मेरे पास अभी, मतलब गर्मियों की वजह से यहाँ धनिया मिल नहीं रहा है, दिक्कत हो रही है, तो कोई बात नहीं, बिना धनिया के भी बना सकते, बस मन में आनी चाहिए। ये हस्बैंड जी ने और बच्चों ने दोनों ने कहा कि छोले समोसे, मौसम ठंडा है, छोले समोसे दही वाले मीठी चटनी डाल के खाने का मन कर रहा है, मज़ा आ जाता है यार। चलिए फिर ठीक है, बनाते हैं ना, ऐसा तो कुछ है नहीं हमको आता नहीं, और थोड़ा सा उन्नीस बीस halwai जैसा ना सही पर घर के खाने जैसा तो बना सकते हैं। पर यकीन मानिए halwai से भी अच्छा बन के आया था। अगर आप ऐसे बनाएंगे ना तो बाहर का खाना भूल जाएंगे। तो आलू रेडी हो गया, आलू को एक साइड रखते हैं। अब करते हैं समोसे की तैयारी, यानी समोसे के लिए पट्टी बेल लेते हैं, जो उसका कवर होता है ना उसको बेल लेते हैं। एक रोटी जितना मैंने आटे का बॉल ले लिया है और इसको बेलेंगे एक रोटी जितना बड़ा, मतलब थोड़ा लंबा बेलिएगा, अंडे आकार में बेलिएगा इसको। और उसके बाद बीच में से हम इसको कट लगाएंगे। तो इस तरह से समोसा बनाना बहुत इजी हो जाता है और बहुत अच्छा समोसा बनता है। घर में मैं बहुत बार समोसा बना लेती हूँ, मेरे बच्चों को, हस्बैंड को, मुझे भी बहुत ज़्यादा मीठी चटनी और समोसा खाने का बहुत क्रेज़ है, मतलब अच्छा लगता है मुझे। छोले वोले थोड़ा कम ही मुझे पसंद आता है, लेकिन मेरे हस्बैंड को छोले समोसे बहुत अच्छे लगते हैं, वो छोले समोसे ही खाते हैं। और एक बात सच है, आप सिंपल समोसे दो खा सकते हो, छोले समोसे खाओगे ना तो एक छोले समोसे मतलब होटल में एक छोले समोसे में पेट भर जाता है। घर में तो सबने दो दो खाए हैं, लेकिन मैं बाहर की बात बता रही हूँ, घर की बात अलग होती है। दुकान जितने बड़े समोसे नहीं बनाए थे मैंने, थोड़े से छोटे छोटे बनाए थे, थोड़े मीडियम साइज़ के बनाए थे।
तो ये मैंने एक पट्टी काट ली है, मैंने इसको रोटी की तरह बेल लिया और उसके बाद इसकी पट्टी काट ली है। और इसी तरह इसके काट काट के हम सारी पट्टियाँ रख लेंगे, यानी कुछ तो रख लें, पाँच चार रख लेंगे, तलते रहेंगे, तलने में भी टाइम लगता है। तो आप ये मत सोचिएगा कि सारा भर के ही करेंगे, नहीं, आप मतलब थोड़ा बहुत करने के बाद अगर आप चाहो तो मतलब आप कढ़ाई चढ़ा दो, तेल में धीरे धीरे पकता रहेगा, क्योंकि समोसा बहुत स्लो आंच पे, मतलब तेल गर्म होना चाहिए पर समोसा डालने के बाद तेल का मतलब जो आंच है ना बहुत स्लो कर लीजिएगा तो बहुत अच्छा रहता है, बहुत अच्छा बन के समोसा आता है। तो मैंने समोसे की पट्टियाँ बेल ली है। अभी ये देखिए मैंने इसके एक साइड पानी लगा दिया और बीच में से मोड़ के और कॉर्नर को जोड़ दिया। मेरे पैर दिख रहे थे, मैं ढक रही थी पर वो ढक नहीं रहे थे, बट आप इस चीज़ को इग्नोर कर दीजिएगा, कोई बात नहीं है। अभी मैं इसमें आलू डाल देती हूँ। ये देखिए आलू बहुत टेस्टी बने थे। मैंने आलू पहले नहीं चेक किया था, लेकिन जब समोसे में से मैंने आलू खाया ना तो बहुत टेस्टी लग रहे थे। नमक मिर्च मसाला एकदम परफेक्ट बैलेंस था सारी चीज़ों का, बहुत ही अच्छा बना था। आप इसे ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगे या वीडियो अच्छी लगे या मेरी मेहनत थोड़ी सी भी दिखे आप लोगों को, तो प्लीज़ आप सब लोग चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दिया कीजिए। और समोसा देख लीजिए, जिनको समोसा भरने नहीं आता ना वो देख सकते हैं कैसे मैंने समोसे को भरा है। पहले आध एक बेल के आधा कर लिया, उसके बाद उसको दोनों साइड मोड़ दिए और उसके बाद उसमें भर के ये लीजिए एकदम समोसा आके बैठ गया। ऐसे बैठा है जैसे रिश्तेदार बैठे हों, है ना, एकदम आराम से बैठ जाता है। इस तरह समोसे भर सकते हैं। तो मैंने अभी छः समोसे भरे, फिर मैंने तेल रख दिया गर्म होने के लिए, क्योंकि जब तक तेल गर्म होगा तब तक मैं और पाँच छः समोसे बेल ही लूँगी, इतना टाइम तो है मेरे पास। तो मैंने तेल रख दिया, कढ़ाई में गर्म हो रहा था और मैंने और भी समोसे भर लिए तब तक। और मैं भरती भी रह रही थी, बेल भी रही थी, भर भी रही थी, सारा काम कर रही थी। तो तेल यहाँ गर्म हो गया था, तो मैंने सोचा चलो कुछ समोसे डाल देते हैं इसमें बनने के लिए, क्योंकि समोसे तलने में टाइम लगते हैं। तो धीमी आँच में मैंने एक बार तेल गर्म करके चेक कर लिया था, थोड़ा सा डाल के हाँ तेल गर्म हो गया। उसके बाद मैंने आँच मंदी कर दी, मतलब मीडियम से थोड़ा कम रखा था। और उसी आँच पे मैंने इसको तला है धीमे धीमे, और इसको गोल्डन होने तक तलिएगा। जितना अच्छा सा गोल्डन करके आप लेंगे ना उतना एकदम क्रिस्पी समोसा बन के आएगा, बहुत अच्छा लगेगा। आप इस तरह बना के देखिएगा घर में, और कोई खर्चा भी नहीं लगता ज़्यादा, लेकिन हाँ मज़ा आ जाता है, भर पेट खा लेते हैं सब लोग जब घर के सब लोग तारीफ़ करते हैं ना। ये शाम को मतलब खाए, लेकिन शाम को इतना मज़ा नहीं इनको आया खा के, लेकिन सवेरे जब इनको मैंने दोबारा दिया ना समोसा, यहाँ भी खाए और वहाँ मैंने इनको कंपनी में पैक करके दिया था, वहाँ ये खुद भी खाए, इनके फ्रेंड्स ने भी खाया, या उन इन्होंने पहले ही कह दिया आज मैंने ऑर्डर दिया है, आज समोसे बनेंगे घर पर, तो उन लोगों ने इनको ऑर्डर दे दिया, बोले अरे यार कल का बना हुआ कैसे खाओगे, बोले फ्रिज में रख देना हम ठंडा खा लेंगे। तो ये फ्रिज में रख के लेके गए थे उन सब के लिए, उन सबने खाया, सबने बहुत सारी तारीफ़ की है। वरना मैं मतलब और भी समोसे बचते हमारे पास बहुत सारे, लेकिन कुछ मैंने वहाँ भिजवा दिया था। तो ठीक है, इन्होंने भी खाए हैं और हमने भी खाए हैं और किसी ने भी खाए हैं, सबने बहुत अच्छे से कॉम्प्लीमेंट किया था। तो ये थोड़ा सा मैदा बच गया था, समोसे सारे रेडी हो गए। तो मैदे की मैंने छोटी छोटी पूरियाँ इस तरह मट्ठी की तरह तल लिया है, पापड़ी सी तल ली है। और इस पापड़ी का हम चाय के साथ भी खा सकते हैं, क्योंकि इसमें आटे में मैंने नमक डाल रखा है और मोयम कर रखा है, तो हम इसको चाय के साथ भी खा सकते हैं और हम इसकी मतलब चाट पापड़ी बना के खा सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है। तो जब सुबह ये चले गए थे ड्यूटी तो हमने इसकी चाट पापड़ी खाई थी ये, तो अभी मतलब वो चीज़ मैंने रिकॉर्ड नहीं की है, अभी आपके पास ये छोले समोसे ही जाएंगे। लेकिन हमने इसकी चाट पापड़ी खाई थी। इस पापड़ी पे थोड़ा दही, भुना हुआ जीरा, अनार के दाने, भुजिया, काली मिर्च, काला नमक, चाट मसाला सब कुछ डाल के एक एक प्लेट भर के सबने खाया। फिर दोपहर का लंच किसी ने नहीं किया तो सब वही खा के रह गए। तो समोसा सारा रेडी हो गया। आइए अब इसकी प्लेटिंग कर देते हैं। प्लेटिंग करने के लिए मैंने कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं लिया, समोसे में सब कुछ डाला है मैंने, तो बस मीठी चटनी, दही और प्याज लेके बैठी हूँ और छोले जो मैंने ढेर सारे छोले बनाए हैं, बहुत टेस्टी छोले बनाए हैं। और इसी छोले के साथ हम सब इस छोले समोसे को खाने वाले हैं। ये छोले समोसे बनाए थे और मैंने थोड़ी सी रोटी बनाई थी। अगर किसी का मन करे तो कोई रोटी खाना चाहे तो खा लेगा। गा इन्होंने भी रोटी नहीं खाई, मैंने भी नहीं खाई है, अनमोल ने एक रोटी खाई है, दीपक ने भी एक रोटी खाई है बस, और बाकी किसी ने रोटी वोटी कुछ नहीं खाया, बस यही सब खा खा के सो गए थे, क्योंकि सबने दो दो बारी भर भर प्लेट लेके खा लिया था, सबका फुल्ली पेट भर गया था। हाँ, किसी ने एक समोसा दोबारा ले लिया, किसी ने सिर्फ छोले और डलवाए, मैंने तो छोले और डाल के खाए थे, तो मुझे बहुत अच्छा लगा था दही मीठी चटनी प्याज के साथ। तो आप लोग भी इस तरह ट्राई कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को भी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा यार, प्लीज़ कर दीजिएगा, और एक कमेंट भी कर दिया कीजिए ताकि मुझे पता चले वीडियो अच्छी बन रही है कि नहीं, आप लोगों को पसंद आ रही है कि नहीं। अगर पसंद आ रही है तो लीजिए आप इसी बात पे समोसा खा लीजिए, और समोसा खाते खाते एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो ब्लॉग में। Bye and take care.